You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
और कैसे हैं आप सब? पराठे बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं सौ ग्राम पालक, जिसको मैंने साफ़ करके धो लिया है, और सौ ग्राम मेथी लिए जिसके पत्ते मैंने तोड़ लिए हैं और साफ़ करके ले लिए हैं। और धनिया लिया है मैंने पचास ग्राम, उसको भी साफ़ करके धो लिया है। अब इनको बारीक बारीक काट लेती हूँ मैं, काट के फिर मैं दिखाती हूँ आपको क्या करना है। सब्जियाँ मैंने सारी काट ली है। अब मैं कढ़ाई चढ़ा रही हूँ। कढ़ाई में एक छोटे चम्मच तेल डाल रही हूँ, एक से डेढ़ चम्मच। और तेल गरम करने के बाद एक चम्मच मैंने जीरा डाला है। जीरा भूनने के बाद मैं वन पिंच हींग डाली हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी आधा छोटा चम्मच अजवाइन, जो हमारे डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। और इसी में मैं डालूँगी एक से डेढ़ छोटे चम्मच के लगभग सफ़ेद तिल। यह ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी हो तो डाल सकते हो, नहीं तो इसे आप स्किप भी कर सकते हो। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच अदरक मिर्ची का पेस्ट। अब इनको एक मिनट भून लेते हैं। आँच को मीडियम रखना है, आँच अगर तेज करेंगे तो हमारा मसाला जल जाएगा। अब इसमें मैं डाल दूँगी सूखे मसाले, जैसे एक छोटे चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक से डेढ़ छोटे चम्मच नमक। नमक मिर्च आप स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डाल देती हूँ पालक, मेथी और धनिया का पत्ता जो हम काट के रखे थे वो सारे डाल के हम इनको अच्छे से भूनेंगे। ये मैंने सारी सब्जियाँ डाल दी है। अब मीडियम फ्लेम पे हम इनको भूनेंगे। सिर्फ पाँच मिनट भूनना है, ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है हमें। और इसमें आप चाहो तो चने की पत्तियाँ भी मिक्स कर सकते हो, जो चन, हरे चने की पत्ती आती है उसमें इसमें मिक्स करेंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी हो जाएगा। वैसे ये पराठे बहुत टेस्टी बनते हैं और हेल्दी भी होते हैं। आप इस तरीके से बनाइएगा तो आपके बच्चे जो सब्जियाँ पालक वगैरह नहीं खाना चाहते हैं वो भी आराम से खाएंगे। यह हमारा पालक मेथी भूंज गया है। अब मैं गैस की फ्लेम बंद कर दे रही हूँ। अब मैं आटा ले लेती हूँ।
यह आटा ले लिया है मैंने दो से तीन बड़े कटोरी और इसी में डाल देती हूँ पालक मेथी का जो भून कर रखा था धनिया पत्ता का मिक्स करके उसका मिश्रण। और इसको चम्मच से ही हम मिक्स कर लेते हैं क्योंकि ये गर्म है, हमारा हाथ जल जाएगा, इसलिए मैं चम्मच से मिक्स कर रही हूँ। पहले हम चम्मच से मिक्स कर लेते हैं, फिर हाथों से हम इसे गूनेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब चम्मच को साइड में रख लेते हैं और हाथों से हम इसको पानी के सहायता से गूनेंगे। पानी मैंने रूम टेम्परेचर का लिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा डाल के हम आटा को सॉफ्ट गून लेंगे। क्योंकि हमें पराठा बनाना है, इसलिए हमें सॉफ्ट ही डो चाहिए, हार्ड डो नहीं चाहिए। ये देखिए हमारा डो तैयार होने लगा है। हाथों से मसलते हुए मैंने इसको गून लिया है। अब इसमें मैं तेल डाल के और थोड़ी देर मसलूँगी। तो मैंने इसके लिए लिया है एक चम्मच तेल। आप यहाँ पे घी या बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने तेल का इस्तेमाल किया है। सर्दियों का दिन है, ते, तेल ये सही रहता है, घी तुरंत जम जाता है, इसलिए मैंने तेल लिया है। अब इसको मैं ढक के दस मिनट के लिए रख देती हूँ। दस मिनट हो गया है और हमारा डो देखिए सेट हो गया है। एक बार हाथों से मसलते हुए फिर से मैं इसमें से लोई तोड़ लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से हमें छोटे-छोटे लोई तोड़ना है, जैसे हम पराठे के लिए, नॉर्मल पराठों के लिए तोड़ते हैं। ये मैंने कुछ लोई तोड़ के इसके पेड़े बना लिए हैं। अब मैं पराठे बेलती हूँ। पराठे हम नॉर्मल जैसे बेलते हैं वैसे ही बेलेंगे। अब इसमें बीच में मैं घी लगा लेती हूँ और सूखा आटा लगाकर मैंने इसको मोड़ दिया है। मैं तीन कोने के बना रही हूँ, आप चाहो तो चार कोने के भी बना सकते हो या फिर गोल भी बना सकते हो। मैं तीन कोने के बना रही हूँ। मैं फटाफट आपको पराठे बेल के दिखाती हूँ। मैं चारों पराठे बेल लिए हैं। अब मैं तवा गरम करने के लिए चढ़ा दिया था, तवा हमारा गरम हो गया है और पराठे मैंने डाल दिए हैं। तो ये पराठे बहुत ही ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होते हैं। तो ये देखिए घी डाल रहे हैं, आप चाहो तो तेल या बटर से भी सेक सकते हो। ये देखिए हमारे पराठे किस तरह से फूल रहे हैं।
आप भी इस तरीके से पराठे बनाइएगा, ये खाने में बहुत टेस्टी होता है और बहुत ही हेल्दी होता है। एक बात तो बोलना मैं भूल ही गई फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स, इस बार मैं वीडियो काफ़ी देर दिनों बाद बना रही हूँ क्योंकि हम कुछ दिनों के लिए बाहर चले गए थे और वीडियो नहीं बना पाए। तो ये वीडियो मैं अब फिर से वापस शुरू कर दी हूँ बनाना। तो हमारे पराठे लगभग सिक गए हैं, अब मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। तो सर्व करने के लिए मैंने इसके साथ बनाया है ग्रीन चटनी और साथ में रखा है सॉस। तो ये देखिए हमारे लाल लाल पराठे, ये देखिए एकदम फूले फूले पराठे बने थे। अंदर से भी देखिए कितने अच्छे हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Bye bye.